Hello friends, welcome to another video of travelling engineers. मैं अभी अपनी क्रेटा के अंदर आ गया हूँ। मैं आज आपको कुछ Smart Features और इंटेलिजेंट फीचर्स दिखाऊंगा क्रेटा के, जो कि उतने पॉपुलर नहीं है लेकिन बहुत यूज़फुल हैं, काफ़ी शानदार फीचर्स हैं और दिखाता है कि एक कनेक्टेड कार और एक नॉन कनेक्टेड कार का डिफरेंस क्या है। बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, पहला फीचर दिखाने के लिए मुझे गाड़ी स्टार्ट करनी होगी, तो मैं गाड़ी स्टार्ट कर देता हूँ। गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब देखिए होता क्या है कि बहुत बार आप ड्राइव कर रहे हैं, अगर आप बड़े शहरों में हैदराबाद, बैंगलोर, दिल्ली, तो आपके बहुत बार नब्बे सेकंड के या दो मिनट के या तीन मिनट के सिग्नल्स होते हैं। तो लोग क्या करते हैं, उसमें अपनी गाड़ी ऑफ़ कर देते हैं, जो कि रिकमेंडेड भी है, गवर्नमेंट भी बोलती है कि आपको पोल्यूशन कंट्रोल करने में कंट्रीब्यूट करना चाहिए। तो होता क्या है कि आपने जैसे गाड़ी ऑफ़ कर दी तो स्टिल तीन मिनट तक आपके बहुत सारे फीचर्स ड्राइवर के लिए अवेलेबल रहते हैं। फीचर्स जैसे कि आपका ये पूरा पैनल, आपका इलेक्ट्रॉनिक्स पैनल पूरा तीन मिनट तक अवेलेबल रहेगा, आपको कोई दिक्कत नहीं। अगर आपने नेविगेशन के लिए कोई रूट लगा रखा है वो नहीं जाएगा इवन दो गाड़ी ऑफ है। तो काफ़ी यूज़फुल फीचर है ये। सिमिलरली आपका सनरूफ के जो फीचर्स हैं, अगर आप करना चाहते हैं तो देखिए सनरूफ अभी भी काम कर रही है। स्पेशली कोई भी और इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड ऑप्शन है, आपका डैश का कोई ऑप्शन है, ये सारे फीचर्स तीन मिनट तक आपको अवेलेबल रहेंगे। अगर पैसेंजर डोर से कोई एग्जिट करता है स्टिल ये फीचर्स ऑन रहेंगे, लेकिन अगर आप खुद एग्जिट करते हैं तो ये फीचर्स ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएंगे। तो इससे होगा क्या कि जैसे आप बाहर चले गए हैं तो आपकी बैटरी का जो ड्रेन है वो बैटरी का ड्रेन नहीं होगा, लेकिन जब तक आप अंदर हैं तीन मिनट के लिमिट तक ये सारे फीचर्स आपको अवेलेबल रहेंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। स्पेशली अगर आप स्टॉप स्टॉप स्टार्ट ट्रैफिक में रहते हैं, बहुत ज़्यादा सिग्नल्स के बीच में आपको ट्रैवल करना पड़ता है, तो ये बहुत ही शानदार फीचर है जो आपको काफ़ी काम आएगा। अब मैं आपको एक और फीचर दिखाता हूँ जो थोड़ा सा रिलेटेड फीचर है, काफ़ी यूज़फुल फीचर है, बट बहुत लोग जानते नहीं हैं इसके बारे में, और काफ़ी अच्छा फीचर है ये। तो होता क्या है कि जैसे मैं बैठा हुआ हूँ गाड़ी में, मैंने विंडो रोल डाउन कर रखी है और मैं किसी से बात कर रहा हूँ, मैं फ़ोन पे हूँ या जो भी है, मैं बात करते करते बाहर निकल गया, मैंने गाड़ी बाहर से लॉक कर दी, लेकिन मैंने ये ध्यान नहीं दिया कि मेरी विंडो ओपन है। तो क्या होगा, क्या कोई बाहर से हाथ डाल के आ, मेरा दरवाज़ा अनलॉक करके गाड़ी ले जा सकता है? अब ये दिखाने के लिए मुझे गाड़ी से बाहर चलना होगा, तो मैं बाहर चलता हूँ और मैं गाड़ी लॉक करूँगा। विंडो मेरी ओपन ही रहेगी, मैं विंडो बंद नहीं करूँगा। अब ये देखिए मैं गाड़ी लॉक कर दे रहा हूँ। हम चेक कर लेते हैं गाड़ी लॉक हुई है। अब देखते हैं क्या होता है। अब मैं गाड़ी के बाहर आ गया हूँ, तो जैसे विंडो रोल डाउन है, गाड़ी लॉक है, तो मान लीजिए कि मैं अगर एक चोर हूँ तो मैं देखूँगा विंडो खुली हुई है, गाड़ी लॉक है, कोई आसपास है नहीं, तो मैं हाथ डाल के इस गाड़ी को खोलने की कोशिश करूँगा, देखते हैं क्या होता है। तो मैं अनलॉक बटन ढूंढूंगा और ये मैंने खोल दिया और देखिए गाड़ी का अलार्म ऑन हो गया है, सारे ब्लिंकर्स ऑन हो गए हैं। अब जब तक मैं गाड़ी बंद नहीं करता हूँ अपने आप अनलॉक बटन से, तब तक ये अलार्म बजता रहेगा।
और ये गाड़ी अब अनलॉक हो गई है और अब अलार्म बंद हो गया है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि अगर आपने गलती से अपने विंडोज़ रोल डाउन करके लॉक करके आप कहीं चले गए हैं, स्टिल आपकी गाड़ी सेफ़ है। You can be sure about it कि कोई आपकी गाड़ी हाथ डाल के अनलॉक करके ले जा नहीं सकता। तो हम ह्यूमन एरर्स को भी थोड़ा सा कवर करने की कोशिश की गई है इस एंटी थेफ्ट सिस्टम में, जो कि काफ़ी अच्छा है, काफ़ी Smart Features हैं, काफ़ी फ़ायदेमंद फीचर्स हैं। अब देखिए, जैसे मान लीजिए कि आपका जो चोर है वो समहाउ कुछ भी करके आपकी गाड़ी में घुस चुका है। आपके जितने एंटी थेफ्ट फीचर्स मैंने अभी तक दिखाए आपको, वो सब बीट करके somehow he has manage to get inside your car. तो अब इस सिनेरियो में होगा क्या कि गाड़ी लॉक है और चोर आपकी गाड़ी में घुस चुका है। तो अब मैं क्या करूँगा कि मैं अंदर बैठा हूँ और मैं गाड़ी बाहर से लॉक करवा दूँगा, मेरे पास चाबी नहीं है, स्मार्ट की नहीं है। अब मैं उसको लॉक करवा दूँगा। देखिए, ये मैंने लॉक करवा दी है, आपका ब्लिंक कर गया। तो अभी चोर क्या करेगा, चोर गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करेगा। तो मैं आपका गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ और देखिए यहाँ पे लिख के आ गया है की नॉट डिटेक्टेड, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो अब क्या करेंगे, और एक और चीज़ आप देखेंगे यहाँ पे एक ब्लिंक कर रहा है, this is a warning sign कि चाबी अंदर नहीं है, कोई अंदर गाड़ी में है। तो अब मैं क्या करूँगा, अब जो चोर है वो बाहर निकलने की कोशिश करेगा। तो देखते हैं क्या होता है। देखिए अलार्म बजना शुरू हो गया है और अब आप देखेंगे जब तक मैं अलार्म ऑफ नहीं करूँगा तब तक ये अलार्म बजता रहेगा और ये चोर आपका पकड़ा जाएगा। एक और फीचर मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे आप गाड़ी में हैं, आपने गाड़ी लॉक कर दी है, तो मैंने लॉक कर दी है गाड़ी, देखिए सारे डोर्स लॉक हो गए हैं। तो अभी एक फ़ीचर है कि ड्राइवर साइड पे मैं चाहूँ तो बिना अनलॉक किए अपना दरवाज़ा खोल सकता हूँ और मैं बाहर निकल सकता हूँ। मैं दिखाता हूँ आपको कैसे। देखिए मैं अनलॉक नहीं करूँगा गाड़ी, मैं सीधे हैंडल से दरवाज़ा खोलूँगा और ये दरवाज़ा खुल गया है। बाकी गाड़ी अभी भी लॉक है, अगर आप देखेंगे तो कोई भी डोर अनलॉक नहीं हुआ है पैसेंजर साइड पे। और मैं दिखाता हूँ आपको ये खोलने पे खुलेगा भी नहीं जब तक कि ड्राइवर अनलॉक नहीं करता। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, इसमें ड्राइवर को कंट्रोल दिया गया है पूरा कि ड्राइवर चाहे तो वो बिना अनलॉक किए, अगर उसका हाथ बिज़ी है या नहीं करना चाहता है तो वो सीधे गाड़ी का हैंडल से दरवाज़ा खोल के बाहर निकल सकता है। एक और फीचर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ क्रेटा का, काफ़ी अच्छा फीचर है। इसके लिए मुझे थोड़ा सा गाड़ी से दूर जाना पड़ा है क्योंकि मुझे गाड़ी लॉक करके उसकी रेंज से बाहर निकलना था और मुझे थोड़ा सा अंधेरा भी चाहिए था। आ, ये फीचर आपको बहुत ज़्यादा डे लाइट में समझ नहीं आएगा, वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी कम है इसलिए, लेकिन अब मैं अपनी गाड़ी के पास आ गया हूँ तो मैं आपको ये फ़ीचर दिखाता हूँ। देखिए मेरे पास आ, गाड़ी की स्मार्ट की है, मैं इसकी रेंज में आया, आपने देखा होगा गाड़ी लॉक थी और ये अनलॉक हो गई। और यहाँ पे एक लाइट भी है, इसको कहते हैं पडल लाइट। जैसे आपने कहीं कच्ची जगह पे गाड़ी खड़ी की है तो ये अनलॉक के टाइम पे आपको लाइट से पता चल जाएगा कि आपका नीचे पैर रखने की जगह कैसी है।
तो ये फीचर जो है इसको वेलकम फीचर बोलते हैं बहुत सारी गाड़ियों में, ये फीचर क्रेटा ने दे रखा है। एक और काफ़ी अच्छा फीचर जो क्रेटा ने दिया है और जो काफ़ी कंपनीज अभी भी नहीं दे रही हैं, इवन दो एक स्टैंडर्ड फीचर होता जा रहा है ये फ़ोन्स में, वो है आपका वायरलेस चार्जिंग का फीचर। यहाँ क्या है कि यहाँ पे एक वायरलेस चार्जिंग पैनल दिया है क्रेटा ने। इसमें आप कोई भी फ़ोन रख दीजिए, नॉट कोई भी, आपको फ़ोन रखना पड़ेगा जो वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता हो, और फ़ोन बस वहाँ पैनल पे रखते ही चार्ज होने लगेगा। आपको कुछ कनेक्ट करने की जरूरत नहीं, कोई वायर कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे होगा। तो मैं अभी गाड़ी स्टार्ट करूँगा, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब देखिए मैं जैसे ही यहाँ फ़ोन रखूँगा, ये एक आईफोन है जिसमें वायरलेस चार्जिंग है, तो फ़ोन रखते ही देखिए फ़ोन लाइट अप हो गया है, वो चार्ज होने लगा है। अगर आप देखेंगे और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फ़ोन आपका ग्रीन लाइट आपको ऊपर दिख रही है, वो चार्ज हो रहा है फ़ोन। तो ये है आपका वायरलेस वायरलेस चार्जिंग का फीचर, काफ़ी यूज़फुल फीचर है। अगर आप गलती से अपना यूएसबी केबल, अपना चार्जर केबल ले जाना भूल गए हैं और आपके फ़ोन में वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट है, तो आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। और स्पेशली लॉन्ग ड्राइव पे ये बहुत ही काम का फीचर है। अगर आप मल्टीपल फ़ोन्स लेके चल रहे हैं, आपके पास यूएसबी केबल्स बहुत सारी हो रही हैं, क्लटर बहुत हो रहा है, तो आप ये फीचर यूज़ कर सकते हैं।
तो गाइज़ ये थे कुछ amazing features Hyundai Creta 2020 के। ऐसे और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, मैं उनके लिए इन इस वीडियो का पार्ट टू और पार्ट थ्री भी बनाने वाला हूँ। सारे फीचर्स को एक वीडियो में डालना थोड़ा सा मुश्किल है, काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आपको नोटिफिकेशंस चाहिए जब भी वो नए part two and part three videos upload होते हैं। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.